महीं ऑपरेशन देवी शक्ती के तहत भारत सरकार की टीम ने 110 हिंसा ग्रस्त लोगों को अफगानिस्तान से रेस्क्यू कर लिया है शुक्रवार को एक स्पेशल फ्लाइट में सभी काबुल से नई दिल्ली लाए गए जहां वीजेपी के राष्ट्रिय अध्यक्ष जेपी नडड़ा और केंद्रिय मंत्री हरदीप पुरी ने सभी को रिसीव किया रेस्क्यू हुए लोगों में कई अफगान नागरिकों के साथ महिलाएं और वच्चे भी शामिल है जो काबुल में बने मंदिर और गुरुद्वारों से रामायन, महभारत, भागवत गीता और गुरु गरंत साहिव जैसे धर्म गरंत भी साथ लाएं है इंडिया वर्ल्ड फोरुम के मताबिक दिल्ली आय अफगान नागरिकों को सोबती फाउंडेशन में ठहराया जाएगा